आप सुन रहे हैं उपन्यास चंद्रकांता संतति, अध्याय दूसरा, भाग पांचवा। आधी रात से ज़्यादा जा चुकी है। गया जी में हर मोहल्ले के चौकीदार जागते रहियो, होशियार रहियो, कह कहकर इधर से उधर घूम रहे हैं। रात अंधेरी है, चारों तरफ़ अंधेरा छाया हुआ है। यहाँ का मुख्य स्थान विष्णु पादुका है। उसके चारों तरफ़ की आबादी बहुत घनी है, मगर इस समय हम गुंजान आबादी में ना जाकर उस मुक्तसर आबादी की तरफ़ चलते हैं, जो शहर के उत्तर में रामशिला पहाड़ी के नीचे आबाद है और जहाँ के कुल मकान कच्चे और खपड़े की छावनी के हैं। इसी आबादी में से दो आदमी स्याह कंबल ओढ़े बाहर निकले और फल्गु नदी की तरफ़ रवाना हुए। रामशिला पहाड़ी से पूरब फल्गु नदी के बीचों बीच में एक बड़ा भयानक ऊँचा टीला है। उस टीले पर किसी महात्मा की समाधि है और उसी जगह पत्थर की मज़बूत बनी हुई कुटी में एक साधु भी रहते हैं। उस समाधि और कुटी के चारों तरफ़ बेर है। मकोइचे, घो इत्यादि जंगली पेड़ों से बड़ा ही गुंजान हो रहा है और वहाँ ज़मीन पर पड़ी हुई हड्डियों की ये कैफियत है कि बिना उन पर पैर रखे कोई आदमी समाधि या उस कुटी तक नहीं जा सकता। छोटी बड़ी साबुत और टूटी सैकड़ों तरह की खोपड़ियाँ इधर से उधर लुढ़क रही हैं। न मालूम कब और कैसे इतनी हड्डियाँ चारों तरफ़ जमा हो गई हैं। इस आबादी से निकले हुए दोनों आदमी इसी टीले की तरफ़ जा रहे हैं। कोई साधारण आदमी ऐसी अंधेरी रात में उस टीले की तरफ़ जाने का साहस कभी नहीं कर सकता। मगर ये दोनों बिना किसी तरह की रोशनी साथ लिए अंधेरे में ही हड्डियों पर पैर रखते और कंटीली झाड़ियों में घुसते चले जा रहे हैं। आखिर ये दोनों कुटी के पास जा पहुँचे और दरवाजे पर खड़े होकर एक ने ताली बजाई। भीतर से, कौन है? एक, किवाड़ खोलो। भीतर से, क्यों किवाड़ खोले? एक, काम है। भीतर से, तुम लोग हमें व्यर्थ तंग करते हो। साधु ने उठकर किवाड़ खोला और वे दोनों अंदर जाकर एक तरफ़ बैठ गए, क्योंकि भीतर धुनी के जलने से कुटी अच्छी तरह गर्म हो रही थी, इसलिए उन दोनों ने कंबल उतार कर रख दिया। हम मालूम हुआ कि ये दोनों औरतें हैं और साथ ही इसके ये भी देखने में आया कि एक औरत की दाहिनी कलाई कटी है, जिस पर वह कपड़ा लपेटे हुए है। एक औरत तो चुपचाप बैठी रही, मगर बाबा जी से दूसरी औरत जिसकी कलाई कटी हुई थी यूँ बातचीत करने लगी। औरत, कहिए, आपने कुछ सोचा? बाबा जी, जो काम मेरे के हो ही नहीं सकता, उसके लिए मैं क्या सोचूं? औरत, बेशक आपके किए वह काम हो सकता है, क्योंकि वह आपको गुरु के समान मानती है। साधु, गुरु के समान मानती है तो क्या मेरे कहने से वह अपनी जान दे देगी? तुम लोग भी क्या अंधेर करते हो? औरत, इसमें जान देने की क्या ज़रूरत है? साधु तो तुम क्या चाहती हो? औरत, बस इतना ही कि वह उस मकान को छोड़ दे। साधु, उस बेचारी ने किसी को दुख तो दिया नहीं, फिर उसके पीछे क्यों पड़ी हो? औरत, क्या उसने मुझे और मेरे आदमियों को धोखा नहीं दिया? साधु, तुम अपना राज्य दूसरे को देकर आप भाग गई, अब तो वही मालिक है, इसलिए वे लोग उसी के नौकर गिने जाएँगे। औरत, मैं अपना राज्य फिर अपने कब्जे में किया चाहती हूँ। साधु, जो तुमसे हो सके करो, पर मैं किसी तरह की मदद नहीं दे सकता। तुम लड़कपन से मुझे जानती हो, तुम्हारे पिता तुमको गोद में लेकर यहाँ आया करते थे। कभी मैं किसी के भले बुरे का साथी नहीं हुआ। औरत, जो हो मगर आपको वह काम करना ही पड़ेगा, जो मैं कहती हूँ। और याद रखिए कि अगर आप इनकार करेंगे तो इसका नतीजा अच्छा नहीं होगा। मैं साधु और महात्मा समझकर छोड़ूँगी नहीं। साधु अच्छा आज भर तुम मुझे और मोहलत दो, कल इसी समय यहाँ आ जाना। औरत, खैर, एक दिन और सही। ये दोनों औरतें वहाँ से उठकर रवाना हुई। न मालूम कब से एक आदमी कुटी के पीछे छिपा हुआ था, जो इस समय नज़र बचाकर उन दोनों के पीछे पीछे तब तक चलता ही गया जब तक वे दोनों आबादी में पहुंचकर अपने मकान के अंदर न घुस गई। जब उन दोनों औरतों ने मकान के अंदर जाकर दरवाज़ा बंद कर लिया, जो खुला छोड़ गई थी, तब वह आदमी वहाँ से लौटा और फिर उसी कुटी में पहुँचा, जिसका हाल हम ऊपर सुना चुके हैं। कुटी का दरवाज़ा खुला हुआ था और साधु बेचारे उसी तरह बैठे कुछ सोच रहे थे। वह आदमी कुटी के अंदर बेधड़क चला गया और दंडवत करके एक किनारे बैठ गया। साधु, कहिए देवी सिंह, आप आ गए? देवी सिंह, जी महाराज, मैं तभी से यहाँ हूँ जब वे दोनों यहाँ आए भी ना थे। अब उन दोनों को उनके घर पहुंचाकर लौटा आ रहा हूँ। साधु, ठीक है। देवी, जी हाँ, आपने बड़ी कृपा की जो उसका हाल मुझे बता दिया। कई दिनों से हम हैरान हो रहे थे। क्या कहूँ, आपकी आज्ञा ना हुई, नहीं तो मैं इसी जगह से उन दोनों को अपने कब्जे में कर लेता। साधु, नहीं भैया, ऐसा करने से ये हमारे गुरु की कुटिया बदनाम होती। अब तुमने उसका घर देख ही लिया है, सब काम बना ही लोगे। वीरेंद्र सिंह बड़े प्रतापी लिया है और धर्मात्मा राजा हैं, ऐसे को कभी कोई सता नहीं सकता। देखा, इस दुष्टा माधवी ने अपने चाल चलन को कैसा खराब किया और प्रजा को कितना दुख दिया, आखिर उसी की सजा भोग रही है।
अच्छा अब ईश्वर तुम्हारा कल्याण करे। वीरेंद्र सिंह से मेरा आशीर्वाद कहना। आह, कैसा भक्त, धर्मात्मा और नीति पर चलने वाला राजा है। देवी अच्छा तो मुझे आज्ञा है ना? साधु हाँ जाओ, मगर देखो, मैं तुम्हें पहले भी कह चुका हूँ और अब भी कहता हूँ कि माधवी को जान से मत मारना और बेचारी कामनी पर दया करना। मैं उसे अपनी पुत्री ही मानता हूँ। वीरेंद्र सिंह से कह देना कि वे कामनी को अपनी लड़की समझें और आनंद सिंह के साथ उसका संबंध करने में कुछ सोच विचार न करें। क्या हुआ अगर उसका बाप आपके सामने खड़ा होने लायक नहीं है? देवी सिंह, बहुत अच्छा कह दूँगा। राजा वीरेंद्र सिंह कदापि आपकी आज्ञा नहीं टालेंगे, मगर फिर एक दफे मैं आपकी सेवा में आऊँगा। साधु, नहीं, अब मुझसे मुलाकात नहीं होगी। मैं आज ही इस कुटी को छोड़ दूँगा। हाँ ईश्वर चाहेगा तो मैं एक दिन स्वयं तुम लोगों से मिलूँगा। देवी, जैसी आज्ञा। साधु हाँ बस अब जाओ, यहाँ मत अटको। श्रोतागण सोचते होंगे कि देवी सिंह तो वीरेंद्र सिंह के साथ चुनार चले गए थे, यहाँ कैसे आ पहुँचे? मगर नहीं, लोगों के जानने में वीरेंद्र सिंह देवी सिंह को अपने साथ ले गए थे, परंतु वास्तव में ऐसा ना था। राजा वीरेंद्र सिंह की गुप्त नीति साधारण नहीं थी। राजा वीरेंद्र सिंह के चुनार चले ने, चले जाने के बाद दोनों भाइयों को अपनी अपनी फिक्र पैदा हुई। कुंवर आनंद सिंह किन्नरी की फिक्र में पड़े और कुंवर इंद्रजीत सिंह को राजगृही की फिक्र पैदा हुई। राजगृही को फतेह कर लेना उनके लिए एक अदना काम था, मगर इस विचार से कि किशोरी वहाँ फंसी हुई है, हमें सताने के लिए अग्निदत्त उसे तकलीफ़ न दे, धावा करने का जल्दी साहस नहीं कर सकते थे। जिस समय वह आज़ाद हुए, अर्थात वीरेंद्र सिंह के मौजूद रहने का ख्याल जाता रहा, उसी समय से किशोरी की मोहब्बत ने ज़ोर बांधा और तद्दुद के साथ मिली हुई बेचैनी बढ़ने लगी। आखिर अपने मित्र भैरव सिंह से बोले, हमें बिना राजगृही गए नहीं रह सकता। जिस जगह हमारे देखते देखते बेचारी किशोरी हम लोगों से छीन ली गई, उस जगह अर्थात उस अमलदारी को बिना तहस नहस किए और किशोरी को पाए मेरा जी ठिकाने ना होगा और ना मुझे दुनिया की कोई चीज़ भली मालूम होगी। भैरव, आपका कहना ठीक है, मगर आप अकेले वहाँ क्या करेंगे? इंदर, दुष्ट अग्निदत्त के लिए मैं अकेला ही बहुत हूँ। भैरव, दुष्ट अग्निदत्त के लिए आप अकेले बहुत हैं, मगर शहर भर के लिए नहीं। इंदर, शहर भर से मुझे कोई मतलब नहीं। भैरव, आखिर शहर वाले उसकी तरफदारी करेंगे या नहीं? इंदर, इसका अंदाज़ा तो गया जी पर कब्जा करने से ही तुम्हें मालूम हो गया होगा। भैरव, ठीक है, मगर अपनी तरफ़ से मजबूती रखना मुनासिब है। इंदर अच्छा तो मैं आनंद को समझा दूँगा कि फलाने दिन एक सरदार को थोड़ी फोर्स देकर हमारी मदद के लिए भेज देना। भैरव, ही हो सकता है, मगर उत्तम तो यही था कि दो चार दिन और ठहर जाते, तब तक मैं राजगृह से घूम आता। इंदर, नहीं, अब इस किस्म की नसीहत सुनने लायक मैं नहीं रहा। भैरव, खैर जैसी आपकी मर्ज़ी। शाम के वक्त दोनों भाई घोड़ों पर सवार हो अपने दोनों अय्यारों और बहुत से मुसाहबों और सरदारों को साथ ले घूमने और हवा खाने के लिए महल के बाहर निकले। कायदे के मुताबिक सरदार और मुसाहब लोग अपने अपने घोड़े उन दोनों भाइयों के घोड़ों से लगभग पच्चीस कदम पीछे लिए जाते थे। जब इंद्रजीत सिंह या आनंद सिंह घूमकर उनकी तरफ़ देखते, तब ये लोग झट आगे बढ़ जाते और सुनकर पीछे हट जाते। हाँ दोनों यार घोड़ों की रुकाब थामे पैदल साथ जा रहे थे। जब ये दोनों भाई घूमने के लिए बाहर निकलते, तब शहर के मर्द, औरत बल्कि छोटे छोटे बच्चे भी इनको देखकर खुश होते थे। जिसके मुँह से सुनिए, यही आवाज़ निकलती थी, ईश्वर ने हम लोगों की सुन ली, जो ऐसे राजकुमारों के चरण यहाँ आए और उस खुदगर्ज नामक हराम बेईमान का साया हमारे सिर से हटा। जब घूमते हुए ये दोनों भाई शहर से बाहर हुए, इंद्रजीत सिंह ने आनंद सिंह से कहा, मैं किसी काम के लिए भैरव सिंह को साथ लेकर राजगृही जाता हूँ। आज से ठीक आठवें दिन, अर्थात रविवार को किसी सरदार के साथ थोड़ी सी फौज हमारी मदद को भेज देना। आनंद, जो हुक्म, मगर इंदर, तुम किसी तरह की चिंता मत करो, मैं अपने को हर तरह से संभाले रखूँगा। आनंद, ठीक है, लेकिन इंदर, गया जी पहुँचने से ही तुम्हें मालूम हो गया होगा कि माधवी की रियाया हमारे खिलाफ नहीं होगी। आनंद, ईश्वर करे ऐसा ही हो, परंतु इंदर, जब तक तुम्हारी फौज वहाँ ना पहुँच जाएगी, हम लोगों को जो कुछ करना होगा छिप कर करेंगे। आनंद, ऐसा करने पे भी इंदर, खैर जो कुछ तुम्हें कहना हो साफ़ साफ़ कहो। आनंद, आपका अकेले जाना मुनासिब नहीं, दुश्मन के घर में जाकर अपने को संभाले रहना भी कठिन है। राजा की मौजूदगी में रियाया को हर तरह उसका डर बना ही रहता है। आप दुश्मन के घर में किसी तरह निश्चिंत नहीं रह सकते और आपके इस तरह चले जाने के बाद मेरा जी यहाँ कभी नहीं लग सकता। राजगृही जाने पर कुंवर इंद्रजीत सिंह कैसे ही मुस्तैद क्यों ना हो, लेकिन छोटे भाई की आखिरी बात ने उन्हें हर तरह से मजबूर कर दिया। कुंवर इंद्रजीत सिंह बड़े ही समझदार और बुद्धिमान थे, मगर मोहब्बत का भूत जब किसी के सिर पर सवार होता है तो वह पहले उसकी बुद्धि की ही मिट्टी पलीत करता है। छोटे भाई की बात सुन इंद्रजीत सिंह ने भैरव सिंह की तरफ़ देखा। भैरव, मैं भी यही चाहता था कि आप दो चार रोज यहीं और सब्र करें और तब तक मुझे राजगृह से घूम आने दे। आनंद, वादा कर जाओ कि तुम कब लौटोगे। भैरव, चार दिन के अंदर ही मैं यहाँ पहुंच जाऊँगा। आनंद, यदि आज्ञा हो जाए तो इधर ही से चले जाएँ, घर की, घर जाने की ज़रूरत नहीं। भैरव, मैं तैयार हूँ। इंदर, घर जाकर अपना सामान तो इन्हें दुरुस्त करना ही होगा, मुझसे चाहे इसी समय विदा हो जाएँ।
भैरव सिंह को राजगृही गए आज तीसरा दिन है। यहाँ का हालचाल अभी तक कुछ मालूम नहीं हुआ। इसी सोच में आधी रात के समय अपने कमरे में पलंग पर लेटे हुए कुंवर इंद्रजीत सिंह को नींद नहीं आ रही है। किशोरी की ख्याली तस्वीर उनकी आँखों के सामने आ आकर गायब हो जाती है। इससे उन्हें और भी दुख होता है। घबराकर लंबी सांस लेकर उठ बैठते हैं। कभी भी जब बेचैनी बहुत बढ़ जाती है तो पलंग को छोड़ कमरे में टहलने लगते हैं। इसी हालत में इंद्रजीत सिंह कमरे के अंदर टहल रहे थे। इतने में पहरे के एक सिपाही ने अंदर की तरफ़ झाँक कर देखा और इनको टहलते देख हट गया। थोड़ी देर बाद वह दरवाजे के पास इस उम्मीद में आकर खड़ा हो गया कि कुमार उसकी तरफ़ देखकर पूछे तो वह कुछ कहे, मगर कुमार तो अपने ध्यान में डूबे हुए हैं। उन्हें खबर ही क्या है कि कोई उनकी तरफ़ झाँक रहा है या इस उम्मीद में खड़ा है कि वह उसकी तरफ़ देखें और कुछ पूछें। आखिर उस सिपाही ने जानबूझकर किवाड़ का एक पल्ला इस ढंग से खोला कि कुछ आवाज़ हुई। साथ ही कुमार ने घूमकर उसकी तरफ़ देखा और इशारे से पूछा कि क्या बात है। राजा सुरेंद्र सिंह, वीरेंद्र सिंह, इंद्रजीत सिंह और आनंद सिंह का बराबर ही हुक्म था कि मौका ना होने पर चाहे किसी की इतला ना की जाए, मगर जब कोई अय्यार आवे और कहे कि मैं अय्यार हूँ और इसी समय मिलना चाहता हूँ तो चाहे कैसा ही बेमौका क्यों ना हो, हम तक उसकी इतला ज़रूर पहुंचनी चाहिए। अपने घर के अय्यारों के लिए तो कोई रोक टोक थी नहीं, चाहे वह कुछ समय में भी महल में घुस जाएँ या जहाँ चाहे वहाँ पहुँचे। महल में उनकी खातिर और उनका लिहाज ठीक उतना ही किया जाता था जितना पंद्रह वर्ष के लड़के का किया जाता है, और इसी का ठीक नमूना अय्यार लोग दिखलाते थे। सिपाही ने हाथ जोड़कर कहा, एक अय्यार हाजिर है हुआ है और इसी समय कुछ अर्ज़ किया चाहता है। कुमार ने कहा, रोशनी तेज कर दो और उसे अभी यहाँ लाओ। थोड़ी देर बाद चुस्त स्याह मखमल की पोशाक पहरे, कमरे में खंजर लटकाए, हाथ में कमंद लिए एक खूबसूरत लड़का कमरे में आ मौजूद हुआ। इंद्रजीत सिंह ने गौर से उसकी ओर देखा, साथ ही उनके चेहरे की रंगत बदल गई, जो अभी उदास मालूम होती थी, खुशी से दमकता हुआ दिखाई देने लगा। इंदर, मैं तुम्हें पहचान गया। लड़का, क्यों ना पहचानोगे, जबकि आपके यहाँ एक से बढ़कर एक अय्यार हैं और दिन रात उनका संग है। मगर इस समय मैंने भी अपनी सूरत अच्छी तरह बदली है। इंदर, कमला, पहले ये कहो कि किशोरी कहाँ और किस हालत में है और उन्हें अग्निदत्त के हाथ से छुट्टी मिली या नहीं? कमला, अग्निदत्त को अब इनकी कोई खबर नहीं है। इंदर, इधर आओ और हमारे पास बैठो, खुलासा कहो कि क्या हुआ। मैं तो इस लायक नहीं कि अपना मुँह उन्हें दिखाऊँ, क्योंकि मेरे लिए कुछ भी ना हो सका।
कमला, आप ऐसा ख्याल ना करें, आपने बहुत कुछ किया। अपनी जान देने को तैयार हो गए और महीनों दुख झेला। अपने यार लोग अभी तक राजगृही में इस मुस्तैदी से काम कर रहे हैं कि अगर उन्हें ये मालूम हो जाता कि किशोरी वहाँ नहीं है तो उस राज्य का नाम निशान मिटा देते। इंदर, मैंने भी यही सोच के उस तरफ़ ज़ोर नहीं दिया कि कहीं अग्निदत्त के हाथ पड़ी हुई बेचारी किशोरी पर कुछ आफत ना आवे। हाँ तो अभी किशोरी वहाँ नहीं है, कमला नहीं। इंदर, कहाँ है और किसके कब्जे में है? कमला, इस समय वह खुद मुख्तार है, सिवाय लज्जा के उन्हें और किसी का डर नहीं। इंदर, जल्द बताओ, वे कहाँ है? मेरा जी घबरा रहा है। कमला, वे इसी शहर में है, मगर अभी आपसे मिलना नहीं चाहती। इंदर, बस तो मुझे मालूम हो गया कि उन्हें मेरी तरफ़ से रंज है, मेरे लिए कुछ ना हो सका, इसका उन्हें दुख है। कमला, नहीं नहीं, ऐसा भूल के भी ना सोचिए। इंदर तो फिर मैं उनसे क्यों नहीं मिल सकता? कमला, मिल क्यों नहीं सकते, मगर इस समय नहीं। कमला, फिर मिल क्यों नहीं सकते, मगर इस समय नहीं मिल सकते। इंदर, क्या तुमको मुझ पर दया नहीं आती? अफसोस, तुम बिल्कुल नहीं जानती कि तुम्हारी बातें सुनकर इस समय मेरी क्या दशा हो रही है। जब तुम खुद कह रही हो कि स्वयं स्वतंत्र है, किसी के दबाव में नहीं है और इसी शहर में है तो मुझसे ना मिलने का कारण ही क्या है? बस यही ना कि मैं उस लायक नहीं समझा जाता। कमला, फिर आप उसी ख्याल को मज़बूत करते हैं। खैर तो फिर चलिए, मैं आपको ले चलती हूँ, जो होगा देखा जाएगा। मगर अपने साथी किसी अय्यार को लेते चलिए। भैरव सिंह तो यहाँ है नहीं, आपने उन्हें राजगृही भेज दिया है। इंदर, क्या हर्ज है, तारा सिंह को साथ लिए चलता हूँ, मगर भैरव सिंह के जाने की खबर तुम्हें कैसे मिली? कमला, मैं बखूबी जानती हूँ, बल्कि उनसे मिलकर मैंने कह भी दिया है कि किशोरी राजगृही में नहीं है, तुम बेखौफ अपना काम करना। इंदर, अगर तुमने उसे ऐसा कह दिया है तो राजगृही में बड़ा ही बखेड़ा मचाएगा। कमला, मचाना ही चाहिए। कुंवर इंद्रजीत सिंह ने उसी समय तारा सिंह को बुलाया और उन्हें साथ ले कपड़े पहन कमला के साथ किशोरी से मिलने की खुशी में लंबे लंबे कदम बढ़ाते रवाना हुए। शहर ही शहर बहुत सी गलियों में घुमाती हुई इन दोनों को साथ लिए कमला बहुत दूर चली गई और विष्णु पादुका मंदिर के पास ही एक मकान के मोड़ पर पहुंचकर खड़ी हो गई। इंदर, क्यों, क्या हुआ, रुक क्यों गई? कमला, इस मकान के दरवाजे के सामने ही एक भारी मंदिर जमींदार की बैठक है, वहाँ दिन रात पहरा पड़ता है। इधर से आप लोगों का जाना और ये ज़ाहिर करना कि आज इस मकान में तो आदमी नए घुसे हैं, मुनासिब नहीं। तारा, तो क्या करना चाहिए? कमला, मैं दरवाजे की राह से जाती हूँ, आप लोग पीछे की तरफ़ जाइए और कमन लगाकर मकान के अंदर पहुंचिए। इंदर, क्या हर्ज है, ऐसा ही होगा, तुम दरवाजे की राह से जाओ। कमला, मगर एक बात और सुन लीजिए, जब मैं इस मकान में पहुंचकर छत पर से झांकूं तभी आप कमन फेंकें, क्योंकि बिना मेरी मदद के कमन अड़ नहीं सकती।
मकान के अंदर कमला, इंद्रजीत सिंह और तारा सिंह के पहुँचने के पहले ही हम अपने श्रोताओं को इस मकान में ले चलकर यहाँ की कैफियत दिखाते हैं। इस मकान के अंदर छोटी छोटी नामालूम कितनी कोठरियाँ हैं, पर हमें उनसे कोई मतलब नहीं। हम तो उस दलान के पास जाकर खड़े होते हैं, जिसके दोनों तरफ़ दो कोठरियाँ और सामने लंबा चौड़ा सहन है। इस दलान में किसी तरह की कोई सजावट नहीं, सिर्फ़ एक दरी बिछी हुई है और खूंटियों पर कुछ कपड़े लटक रहे हैं। आधी रात का समय होने पर भी दलान में चिराग की रोशनी नहीं है। ये दलान ऊपर के दर्जे में है, इसके ऊपर कोई इमारत नहीं, सामने का सहन बिल्कुल खुला हुआ है। चंद्रमा की फैली हुई सफ़ेद चांदनी सहन से घूमती हुई धीरे धीरे दलान में आ रही है, जिसकी रोशनी उस दलान की हर चीज़ को दिखलाने के लिए काफ़ी है। एक तरफ़ की कोठरी तो बंद है, मगर दूसरी बगल वाली कोठरी का दरवाज़ा खुला हुआ है। ये कोठरी बहुत बड़ी नहीं है और इसके भीतर सफ़ेद फर्श पर दो औरतें बैठी हुई धीरे धीरे कुछ बातें कर रही हैं। हमारे श्रोता इन दोनों को बखूबी पहचानते हैं। इनमें से एक तो किशोरी और दूसरी वही किन्नरी है, जिस पर कुंवर आनंद सिंह रिझे हुए हैं, जो कई दफे आनंद सिंह के कमरे में कोठरी के अंदर से निकल अपने चितवनों से उन्हें घायल कर चुकी है और साथ साथ आप भी आशिक हो चुकी है। किशोरी, बहन तुमने जो कुछ नेकी मेरे साथ की है, उसे मैं कैसी तरह भुला नहीं सकती। मुझसे यह भी ना होगा कि तुम्हें ऐसी हालत में छोड़ इंद्रजीत सिंह के पास चली जाऊँ। किन्नरी, फिर क्या किया जाए? किस तरह उम्मीद हो कि मुझे कोई पूछेगा? किशोरी, कमला मुझसे कसम खाकर कहा है कि आनंद सिंह किन्नरी की चाह में डूबे हैं, इसे भी जाने दो। आखिर तुम्हारा एहसान कुछ उनके ऊपर है या नहीं? इतने बदमाशों को जो वहाँ फसाद मचा रहे थे, सिवाय तुम्हारे कौन मार सकता था? किन्नरी, खैर जो होगा देखा जाएगा। अब तो ये सोचना चाहिए कि हम लोग कहाँ जाएँ और क्या करें। किशोरी, कमला आ जाए तो उससे राय मिलाकर जो मुनासिब मालूम हो किया जाए। ओह, यहाँ बैठे बैठे जी घबरा गया। चलो बाहर चलें, चांदनी खूब निकली हुई है। दोनों औरतें कोठरी के बाहर निकली और सहन में आकर टहलने लगी। मौसम के मुताबिक कुछ सर्दी पड़ रही थी, इसलिए दोनों ज़्यादा देर तक सहन में ना टहल सकी। दालान में आकर दरी पर बैठ गई और बातचीत करने लगी। इस मकान के बगल में एक छोटा सा नजर बाग था, मगर उसकी हालत ऐसी खराब हो रही थी कि उसे नजर बाग की जगह खंडहर या जंगल ही कहना चाहिए। नजर बाग में जाने के लिए इस मकान में एक रास्ता था, बाकी चारों तरफ़ उसके ऊँची ऊँची दीवारें थीं। इस मकान में बिना भीतर वाले की मदद से कोई कमन लगाकर चढ़ नहीं सकता था, क्योंकि इसके ऊपर की दीवारें इस खूबी से बनी हुई थी कि किसी तरह कमन अड़ नहीं सकती थी।
हाँ अगर कोई चाहे तो कमंद के ज़रिए उस नज़र बाग में ज़रूर जा सकता था, मगर इस मकान में आने के लिए वहाँ से भी वही दिक्कत होती। थोड़ी देर किन्नरी और किशोरी बातें करती रही। इसके बाद नीचे से किवाड़ खटखटाने की आवाज़ आई। किशोरी ने कहा, लो बहन, कमला भी आ पहुँची। किन्नरी, खटखटाने की आवाज़ से तो मालूम होता है कि कमला ही है, मगर तो भी खिड़की से झाँक कर मामूली सवाल कर लेना मुनासिब है। किशोरी, ऐसा ज़रूर करना चाहिए क्योंकि हम लोगों को धोखा देने के लिए दुश्मन लोग पचासों रंग लाया करते हैं। तुम ठहरो, मैं कुछ पूछती हूँ। इतना कहकर किशोरी ने दरवाजे की तरफ़ वाली खिड़की में से झाँक कर पूछा, गिनती पूरी हुई? इसके जवाब में किसी ने कहा हाँ पचासी तक। किशोरी अच्छा मैं नीचे आकर दरवाज़ा खोलती हूँ। दरवाज़ा खोलने के लिए खुशी खुशी किशोरी नीचे उतरी, मगर चौखट के पास पहुँचने के पहले ही नीचे के अंधेरे दलान में एक मोटे और कद्दावर आदमी को खड़ा देखकर डर के मारे चिल्ला उठी तथा उस समय तो एक चीख मारकर बिल्कुल ही बेहोश हो गई जब वह शैतान इस बेचारी की तरफ़ झपटा और हाथ तथा कमर पकड़कर बेदर्दी के साथ एक तरफ़ खींच ले गया। किशोरी के चिल्लाने की आवाज़ सुनते ही हाथ में नंगी तलवार लिए किन्नरी बड़बड़ाती हुई नीचे पहुँची, मगर चारों तरफ़ घूम घूम कर देखने पर भी उसने किसी को न पाया, बल्कि किशोरी का भी पता न लगा। किन्नरी दरवाज़ा तो खोलना भूल गई और किशोरी को ना पाने से घबराकर इधर उधर ढूँढने लगी। उस भयानक अंधेरे दलान में कोठरियों में घूमती हुई किन्नरी को इस बात का जरा भी खौफ न मालूम हुआ कि किशोरी की तरह कहीं मुझ पर आफत न आ जाए। बेचारी किशोरी चीख मारकर बेहोश हो गई, मगर जब वह होश में आई तो उसने अपने को मौत के पंजे में गिरफ़्तार पाया। उसे देखा कि झाड़ियों के बीच में ज़बरदस्ती ज़मीन पर गिराई हुई है। एक आदमी नकाब से अपनी सूरत छिपाए उसकी छाती पर सवार है और खंजर उसके कलेजे को पार किए जाता है। दूसरा अध्याय समाप्त हुआ।